एक लड़के को अपने नेबर में रहने वाली लेडी अच्छी लगने लग जाती है उसके बारे में उसने और भी जाना तो बहुत सारे राज बाहर आए Hello friends, आज मैं आपको American Affair in 2008 की एक Hollywood movie explain करने वालो यह coming of age movie है अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजेगा बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम अमारे man character Adam को देख सकते है Adam अपने school में था वो अपने friend से कहता है कि वो लड़का तुमें gay बुला रहा है कि इसके बारे में तुम कुछ भी नहीं करोगे वैसे भी तुम कुछ कर भी नहीं सकते है इस तरीके से जिडाने के बाद Adam के friend ने उस लड़के को बहुत मारा जब है fight खतम हुई तो Adam को भी मारता है Adam है Catholic school में बढ़ता है तो वहाँ की sister बहाँ पर आए और इन दोनों को ले कर जाती है इन दोनों को एक दिन के लिए detention में डाल दिया गया था Adam का friend उससे बहुत ही गुसा था क्योंकि उसकी वज़े से fight हुई थी Adam भी realize करता है कि उसका एक करना बहुत ही गलत था तो उसे वो sorry भी कहता है आज जो fight हुई थी इसमें Adam का teeth तूट चुका है वो घर जाकर इसे glue से चिपका लेता है रात में dinner करते वो कुछ nude magazines वो पढ़ रहा था तब यह अपनी neighbor पर उसकी नजर बढ़ती है उसकी neighbor हमारी और एक main character है जिसका नाम है Catherine Catherine किसी आदमी के साथ थी उसने कुछ ज़्यादा पहना नहीं था Adam उसे देखकर excited हो किया वो अपने आपको please करता है वो Catherine को लेकर बहुत ही curious था अपनी school ख़तम हो जाने के बाद उस पर वो नजर रखता है अपनी दूर्बिन से उसके घर बर कौन आता है कौन जाता है इसके बारे में उसे पता चलने लग गया एक दिन जब वो घर पर नहीं थी तो जाकर उसका mail वो लेकर आया इस mail में उसे President Kennedy का लेटर मिलता है यह हमारी story उस time की है वो जब mail बढ़कर बाहर आ रहा था तो Catherine ने उसे notice किया वो पुछते हैं तुम यहां कर क्या रहे हो Adam ने कहा कि मैं कुछ काम ढूंड रहा हूँ मुझे यूरोप पर ट्रीप पर जाना इसके लिए थोड़े से पैसे अगर मेरे पास होगे तो अच्छा होगा अगर आपके पास कोई काम है तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ Catherine ने उसे घर में invite किया पुछती है तुम क्या कर सकते हो Adam ने कहा क्यूजल जो भी चीज़े होती है घर का काम, garden यह सा मैं manage कर सकता हूँ Catherine भी Adam को garden का काम देने के लिए मान जाती है Catherine की घर में उसका और President Kennedy का फोटो था Catherine गहती कि वो मेरा friend है President Kennedy का friend होना यह बहुत ही बड़ी बात थी एक बार जब Adam की mother President से मिली थी तो बहुत ही ज़ादा excited थी Adam राज में हमेशा Catherine को खिड़की से देखता है उसके photos भी लेता है अगली दिन स्कूल में Adam की friend Faith उसे बात करती है उसे लाइक करती थी तो आज शाम उसने अपने घर पर उसे बुला लिया बहाना तो सिर्फ music सुनने का था यह बात कर बात है उससे पहली वहाँ पर sister आगे Adam की कान किच कर उसे वहाँ से लेकर जाती है घर आने पर Adam Catherine के पास बोचता है उसे कहता है कि आपने मुझे garden का काम दिया था Catherine के घर में Adam ने बहुत सारी pendings देखी यह सब Catherine की pendings थी Adam कहता है इसमें तो सिर्फ मुझे color दिखाई दे रहे है उसे कुछ भी लोग वेकर आप कुछ भी इसमें दिखाई नहीं देते Catherine कहती है तुम्हें उसमें जो भी देखना है वो तुम देख सकते हो वैसे भी इसका form डेड हो जुका है इसका मतलब है यह स्लोली स्लोली मर रहा है वो फिर Adam को अपनी garden दिखाने के लिए लेकर गई एक बहुत ही beautiful garden थी पर Catherine गहती है मुझे इससे पूरी तरीके से मिटा देना है इसके बाद वो फिर से प्लान करेगी Adam भी समझ गया कि इस garden की फुल मूर्शा जाते है इस वज़े से Catherine इसे फिर से बनवा रही है Adam garden में काम करने लगया और थोड़ी देर बाद Catherine उसके पास आई और वो बहुत ही अच्छे से dress थी Adam गहता है आप बहुत ही beautiful लग रही हो Catherine हस्ती है और वहाँ से चली जाती है Adam जब रात में घर पर आया तो उसकी मदर फादर नोटिस करते है उसके कपड़े बहुत ही जादा खराब है वो Catherine के लिए अब काम करता है इसके बारे में उसने उन्हें बता दिया इस बात से उसकी मदर बहुत ही जादा अफसेट हो गई थी उसे समझा दिया कि Catherine एक अलग टाइप की लेडी है तो हमारी तरह नहीं है उसने बहुत ही अलग-अलग चीज़े की हुई है उसे इंडारेकली बता रही थी कि Catherine का चारेक्टर अच्छा नहीं है Adam कहता है कि आप नहीं तुका था कि मुझे कुछ पैसे कमाने चाहिए ये बाद Adam के फादर को भी सही लगी वो कहते हैं तुम काम तो कर सकते हो पर काम हो जाने के बाद डारेकली घर पर आना आजरात फिर से Adam Catherine के घर के सामने नज़र रख रहा था तो उसने देखा कि बहुत बड़ी बड़ी गार्डिया खड़ी हुई थी उसने अपने दूरबिन लगा कर देखी तो प्रेसिडेंट कैनेडी को वहाँ देखता है वो इस बात से शौक्त हो गया अगले दिन गार्डन पर काम करते हो प्रेसिडेंट कैनेडी आपका फ्रेंड है तो आपने बहुत ही सच कहा था मैंने कल रात उन्हें आपके घर में देखा कैथरिन गुस्ता आओकर बोल थी इस बारे में तुम भूल जा कभी भी इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कुछ चीज़े प्राइवेट रखनी चाहिए अडम का अपने पैरेंट से पता चला था कि कैथरिन का भी एक बेटा था इसके बारे में भी उससे पूछ लेता है कैथरिन गहती ही कि अब वो तुमारी एज का होता वो बहुत ही स्वीट था कैथरिन एडम को अपने बेटे का दरा समझती है या एडम को अच्छा नहीं लगता दोनों की बातों से में बता चलता है कि कैथरिन और उसका हस्बर्ण इन दोनों में फाइट है थोड़ी देर में जब कैथरिन गह से बाहर गई तो एडम उसका पीछा करता है कैथरिन आज लुशेन से मिलने के लिए गई थी लुशेन एक्च्छल में कैथरिन के एजनसी के लिए काम करता था इनके एजनसी इंफ्लुएंशल लोगों को जैसे प्रेजिडन बहुत बड़े बिजनेसमैन इन लोगों को लड़के सप्लाइ करने का काम करती है लुशेन कैथरिन को प्रेजिडन कैनेडी को कुछ बताने के लिए कह रहा था वो एक पॉलिटिकल बात को लेकर प्रेजिडन को कुछ समझाना चाहते थे पर कैथरिन की उससे उस तरीके से बात नहीं होती है बहुत ही घटिया लगा कहती है इस दाथ को तुम फिक्स करवा दू इसके बाद हम फिर से मिलेंगे अड़म ने पने पैरेंट्स को बात बताए कि उसका दाथ टूट चुका है तो उस पर वो बहुत जादा गुसा हो गए थे उन्हें लगता है कि इसके बारें उससे पहले बताना चाहिए था वो कैतरीन के गर पर काम कर रहा है टूट के बारें नहीं बताया इन सब बातों से मदर बहुत ही अफसेट थी एडम भी अफसेट होकर कैतरीन के घर के बाहर खुम रहा था उसने अंदर देखा कि पार्टी चल रही है वो खिड़की से देखने लग गया तबी Catherine का husband जिसका नाम है Graham यह उसे पकड़ लेता है उसने कहा कि इस तरीकी से नज़र रखना गलत बात होती है मैं तुम्हें जेल में भी डाल सकता हो उसे पकड़ कर घर के अंदर लेकर आया Catherine ने अपने friends के साथ drug किये थे Graham उससे गहता है कि तुम्हें हो क्या क्या तुम इतनी दूर क्यों चली गई Catherine गहती है हमारे बेटी की date हो जाने के बाद तुम्हें मेरा ख्याल रखना चाहिए था Graham भी यही बाद चाहता है वो फिर से अपने family को पाना चाहता है पर इन दोनों में बहुत बड़े जगड़े थे Graham नहीं Catherine को प्रेजिडन के साथ intimate होने के लिए कहा था Catherine कहती कि हमने जो भी किया इसके बार में सब लोग को बता है और सब लोग हम पर रहसते है Graham को भी बुरा लगा और वहाँ से चला जाता है अगली दिन Adam ने Graham पर भी नजर रखी Graham इस बार Lucian से मिल रहा था यह दोनों डिसकस कर रहे थे कि Catherine का क्या क्या जाए Graham Lucian से कहता है कि Catherine के पास एक डायरी है उसके साथ जो भी होता है इस सब के बार में उसमें लिखती रहती है यह डायरी होना एक बहुत ही बड़ा रेस्त था पर यह Catherine के लिए एक सेफटी है अगर उसकी एजनसी ने उसे हट करने की कोशिश की तो सारी चीजों एक्सपोस कर सकती है इस डायरी के बार में सुनने के बाद Catherine जब घर पर नहीं थी तो Adam उसके घर में आ जाता है डायरी को ढून लेता है अजानक से Catherine भी किसी और के साथ वहावर पहुश गई थी Adam क्लोजेट में चुप गया और उन दोनों को इंटिमेट होता देख रहा था उस आत्मी के जाने के बाद Catherine ने कहा कि मुझे बताए कि तुम यही हो तुम्हारा बैक बहार ही पड़ा था Adam उसे सौरी कहता है पर Catherine ने कहा तुम सिर्फ क्यूरियस थे वो उसे वान करती है कि फिर से यह सब होना नहीं चाहिए आजराद Adam और उसके सब फ्रेंड्स की पार्टी थी इसमें वो एक गेम केलते जिसमें Adam और फेट को तोनों को एक मिनिट के लिए क्लॉजिट में जाना पड़ता है Adam ने फेट से कहा कि मैंने अपना टूथ फिक्स करवा लिया है इसके बाद वो किस करने लग गया जिस तरीके से Adam ने कैथरिन को इंटिमेट होता देखा था उसी तरीके से वो फेट के साथ भी इंटिमेट होना चाहता था पर इस बाद से फेट ज़रा अनकमफरटेबल हो गई वो उस पर गुसा होकर वहाँ से चली जाती है एडम जब घर पर आया तो कैथरिन की घर से बहुत ही लाओड म्यूजिक चल रहा था उसे देखने के लिए पहुच जाता है वो बाहरी बारिश में भीक रही थी वो एडम को देखकर उसके साथ घर में आती है वो ड्रिंग ले रही थी तो उसने एडम को भी ड्रिंग ओफर किया इसके बाद वो एडम के साथ पेंट करने लग गए एडम ने कैथरिन को किस करने का ट्राइ किया वो पर कैथरिन उसे रोक ले दिया इसके बाद इस दोनों पेंट से ही खेलने लग गए सुबा मौर्णिंग में हम देखते हैं कि Adam के बैरन डिसकस कर रहे थे एक्षवल में Adam के फादर का एक न्यू जगा पर ठांसपर हुआ था मदर Adam के लिए ज़रा वरीर थी को अकेले उसे किस तरीके से मैनेज करेगी जब वो उसे उठाने के लिए गई तो उसके सारे कपड़े कलर से भरे हुए थे इस बात पर वो बहुत जादा गुस्सा हो जाती है और रात में कैथरिन के पास था ये बात पता चलने के बाद वो फादर से कहती है कि अभी के भी उसके पास जा उसे कहो कि अड़म से कोई भी और रिलेशन्शिप ना रखे अड़म को कोई भी काम करने की ज़रूद नहीं है फादर जब कैथरिन के पास पोचे तो लुशियन वहाँ पर आय हुआ था लुशियन उसे बात करता है तो फादर के बारे में लुशियन को सब चीज़े पता थी याद तक कि उनका डांसपर भी होने वाला है इसके बारे में वो बोल लेता है ये सब बात सुनकर फादर बहुत ज़्यादा डर गई थे उन्होंने कैथरीन से कहा कि प्लीज आडम को कोई भी काम मत देना कैथरीन भी इस बात के लिए मान जाती है घर पर आने पर फादर भी आडम पर बहुत ज़्यादा गुसा हो गए थे वो कहते हैं कैथरीन से कोई भी रिलेशनशिप अब तुमें नहीं रखनी है तुम स्कूल जाओगे और सिधा घर पर आओगे आज लुशेन कैथरीन को समझा रहा था कि तुम प्रेजिरन को समझाने की कोशिश करो कुछ ना कुछ तो चीज़े बदल नहीं चाहिए वरना प्रेजिरन को ही बदलना पड़ेगा कैथरीन समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गडबर होने वाली है उसने प्रेजिरन को कॉल करकर वान करने की कोशिश की पर उसे पूरी तरीके से वो इगनोर कर रहे थे दावत में वो वाइट हाउस पर भी जाकर आती है वहाँ के गार्ड से उसने बुचा अगर प्रेजिरन को कोई गोली माय रहा हो क्या तुम उसके सामने आ जाओगे गार्ड कहता है मैं मेरी डूटी ओनेसली करूँगा इसके बाद मुवी में प्रेजिरन कैनेडी का असेसिनेशन हो जाता है एडम को जब ये बात पता चली तो कैथरिन के पास आया वो बहुत इडिस्टब्ट थी रो रही थी एडम उसे सहार देता है कैथरिन कहती है इसमें मेरी गलती नहीं थी मैंने उसे वोन करने की बहुत कोशिश की थी मोगे का फायदा उठा कर एडम कैथरिन के साथ इंटिमेट होना चाहता था पर कैथरिन गुस्सा आओकर उसे वहां से निकाल देती है कैथरिन को पता चला कि उसकी नोटबुक कायब है ये उसके लिए बहुत इंपोटन थी वो एडम के घर पर आई पर मदर उसे बात कर दिया एडम चैथरिन ने कहा की एडम के बास मेरी एक चीज है प्लीज उसे वापस करने के लिए कहिए घर उपर कैथरिन से मिलने के लिए उसका आजबन ग्रहाम आए हुआ था उसे कहता है प्लीज नोटबूग वापस कर दो इससे तुम बहुत ही सेफ रहोगी कैथरिन कहती है कि जब मैंने तुम से शादी की थी तुम बहुत ही अलग परसन थे अब तुम क्या बन चुके हो ग्रहाम कहता है कि रेसिरेंट की डेट तो होने वाली थी वो किसी का भी सुनता नहीं था इसमें किसी की भी गलती नहीं है वो कैथरिन से सौरी कहता है उसने कहा हमारे बेटे की डेट के बाद मैं सिर्फ तुमें flags दोशी मान रहा था वो एक accident था जिसमें कैथरिन दोशी नहीं थी ग्राहम ने कहा कि प्लीज मुझे माफ कर दो, वो फिर से उसके साथ नई जिन्दगी स्टार्ट करना चाहता है, कहता है हम इन सब से दूर एक अलग कंट्री में चले जाएंगे, कैतरिन भी इस बात के लिए मान की, शाम में वो लुशन से मिलने के लिए जाती है, उससे कहती ह कि तुमने उसे चुपाई हुए है, किसी ऐसे आदमी के पास, जिस पर मैं शक भी नहीं करूँगा, लुशन को पता था कि डायरी एडम के बास है, कैतरिन इस बात से बहुत ही डर गी, वो लुशन के पास आती है और कहती है, प्लीज वो डायरी मुझे वापस करतो, अब मै मैं यहां से चली जाने वाली हूँ, लुशन कहता है कि तुम क्यों जा रही हो, वो गहती है कि लाइफ में परपस धुणने के लिए, मेरा बेटा, मेरा आर्ट, यह सब चीज़े मेरी लाइफ को मिनिंग देते थे, जैसे आप बड़े होते जाते हो, तो यह चीज़े आप करते हो, यह हमेशा आपको ढूंटी रहनी चाहिए, कुछ न्यू चीज़े ट्राइ करना चाहिए, यह एडम के लिए एक लाइफ लेसन था, अगली दिन स्कूल से जब एडम जल्दी घर पर आता है, तो उसका कमरा देहसनेस पड़ा हुआ था, लुशन घर पर आकर कैथरी की डाइरी लेकर गया था, एडम कैथरीन की घर पर बहुचा, तो वहाँ लुशन है, उसने उस डाइरी को जला दिया, लुशन एडम से कहता है, कैथरीन ज़रा डिस्टरप थी, उसने अपनी लाइफ अच्छी दरीगे से जीए, और लास्टली वो ज़रा कन्फियूस्ट ह जो तुमने पढ़ा और देखा, इसके बारे में किसी को भी मत बताना, एडम पुछता है कि कैथरीन का है, लुशन ने कहा कि आज तो तुम मिलने वाले थे, एडम उसी जगावर कैथरीन से मिलने के लिए पहुचा, पर कैथरीन की नीचे गिर कर डेथ हो चुकी थी, कैथर मिलकर उसे बहुत मारते हैं, उसने जो भी किया इसका उसे बहुत रिग्रेट होता है, गर उपर आने के बाद उसे गैथरीन से एक कुरियर मिला, उसने मरने से पहले एडम के नाम पर एक कुरियर कर दिया था, इसमें पेंटिंग के अलग-अलग पार्स थे, इस पार्स को जोडने के बाद Adam की पिक्चर बनी गैथरीन के डेट के बाद Adam को समवाट एक क्लोजर मिल जाता है इस एक्सपरियेंस से हो सिखेगा और आगे बढ़ेगा इसे के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इससे लाइक कर दीजेगा यह ब